यहां दुनिया भर में आलोचना हो रही है तो यह अब उनकी ही देश में उनकी जनता जगे जगे उनकी बेजिती कर रही है खालिस्तानियों को शेह देकर भारत के साथ पंगा लेने वाले जस्टेन टूडो की हर जगा फजीहत हो रही है भारत के खिलाफ बोलना उन्हें इतना भारी पड़ रहा है कि कोई भी देश खुले तोर पर कैनेडा के समर्थन में नहीं आ रहा है टूडो को उनके देश की संसर में भी घीरा जा रहा है लेकिन बाद अब इससे भी आगे निकल चुकी है अब वो कैनेडा के नागरिकों के निशाने पर भी आ चुके हैं जस्टिन टूडो का एक नया वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो एक सर्वजनिक जगह पर जाकर लोगों से बातचीत कर रहे हैं लेकिन वहीं पर मौझूद एक शक्स ने उन्हें बुरी तरह से धोडाला शक्स टूडो का वीडियो बना रहा था टूडो पहले एक छोटे से बच्च्वे के पास में पहुँचे उससे बात की और उसके बात में वो वीडियो बनाने वाले शक्स के नस्दीक आए लेकिन टूडो को क्या पता था कि उनके खिचाई होने वाली है जैसे ही टूडो उनसे बात करने की कोशिश करने लगे शक्स ने टूडो को जम कर खरी खोटी सुना डाली टूडो उससे हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़े लेकिन उस शक्स ने ऐसा जवाब दिया जिसे सु तूडो से क्या कहा वो आद्बी यहीं पर नहीं रुखा उसने कैनेडा में आस्मान ठूती महंगाई पर भी टूडो को सुना डाला उसने टूडो से कहा आपने देश को बरबात कर दिया प्रूडो ने इसके पीछे की वजह पूछी इस पर उस शक्स ने जवाब दिया कि क्य इतनी महंगाई में कोई घर खरीच सकता है इतना ही नहीं उससे टूडो की आलोचना करते हुए उनके पाखंडी रवये की चंकर आलोचना की उसने कहा कि आपकी सरकार जनता से कार्बन टैक्स वसूल रही है और आप कार्बन छोडने वाली काडियों के काफिले में खूम र की ये सुनका टूडो भी गुस्से में दिखे और उस शक्स को पुतिन का समर्थक बता डाला तो देखा आपने किस तरह से कैनेडा के बड़ बोले प्रधान मंत्री जस्टें टूडो अपनी ही जनता के बीच में बुरी तरह से घिर गये हैं जिससे उन्हें जवाब तक दे इसे कैनेडा में टूडो की घटी लोग प्रेता से जोड़ कर भी देखा जा रहा है